जय हिंद। बिहार पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम से संबंधित एक न्यू नोटिस आया है गाइस। इस नोटिस के माध्यम से आपको यह पता चल जाएगा कि आपका एग्जाम कब होने वाला है और आपका एडमिट कार्ड डाउनलोडिंग होना स्टार्ट कब से हो जाएगा। आप लोगों का एग्ज़ाम बहुत लेट हो चुका है गाइस, अभी तक एग्ज़ाम नहीं हुआ है, लेकिन आज एक आयोग के तरफ से एक नोटिस आया है। इस नोटिस के माध्यम से आपको पता चल जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना कोई देरी का। बिहार पुलिस नई परीक्षा तिथि जारी। Bihar police new exam admit card date जाने कब होगा दोबारा परीक्षा, नई नोटिस जारी। तो गाइस आप इस वीडियो को कंटिन्यू वॉच कीजिए, आपको पूरा नोटिस पढ़ेंगे और समझेंगे कि एडमिट कार्ड कब से डाउनलोडिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। जय बच्चे बिहार पुलिस परीक्षा को लेकर इंतज़ार कर रहे थे, उन सभी बच्चों को इंतज़ार है कि परीक्षा कब लिया जाएगा, एडमिट कार्ड कब आएगा। तो आप सभी के लिए एक ज़रूरी सूचना अभी अभी निकल के आ रही है। क्या आपका परीक्षा बिहार पुलिस परीक्षा कब होगा जानें। जय बच्चे बिहार पुलिस परीक्षा को लेकर इंतज़ार कर रहे हैं, वह इंतज़ार की घड़ी जल्दी समाप्त होने जा रही है, क्योंकि अभी अभी आयोग के द्वारा नए अध्यक्ष को नियुक्ति किया गया है, जिसके बाद से यह संभावना जताई जा रही है कि परीक्षा जनवरी में ही हर हाल में किया जाएगा। तो एक जनवरी से लेकर तीन जनवरी तक छुट्टी रहने के कारण कोई भी अपडेट नहीं आया है, लेकिन यह संभावना जाता है यार एक अगले दो से तीन दिनों के अंदर में सीसीसी अपना पोर्टल पर नोटिस जारी करके बताएगी कि परीक्षा कब से लिया जाएगा। पूरी संभावना है कि जनवरी में ही परीक्षा को आयोजित करवाया जाएगा, क्योंकि जनवरी में अगर परीक्षा नहीं होता है तो फिर सीधे सीधे परीक्षा आपको दोस्त चार महीने के लिए पीछे हो जाएगा और यह परीक्षा फिर जून जुलाई में लिया जाएगा। इसलिए पूरी संभावना है कि परीक्षा को जनवरी में लिया जाएगा। तो गाइस आप लोगों का अगर एग्ज़ाम इस मंथ में नहीं होता है तो आपका एग्ज़ाम जो है सीधे चला जाएगा जून जुलाई में, लंबा गैप हो जाएगा। अभी आप लोगों का एग्ज़ाम लिया जाना चाहिए, नहीं तो आप लोगों का एग्ज़ाम जून में चले जाएगा, जून जुलाई में। बिहार पुलिस नए एडमिट कार्ड जारी होंगे। बिहार पुलिस परीक्षा कांस्टेबल के लिए एडमिट कार्ड एग्जामिनेशन से एक सप्ताह पहले जारी किया जाएगा। अभी परीक्षा कब होगी इसकी कंफर्म नहीं हुआ है।
जिसके चलते या नहीं बताया जा सकता है कि एडमिट कार्ड कब जारी किया जाएगा। यह संभावना जताई जा रही है कि जनवरी में अगर परीक्षा होती है तो परीक्षा से ठीक सात या दस दिन पहले एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। बच्चे अपना सभी मांग, मांगे गए डिटेल्स को डालकर आसानी से एडमिट कार्ड डाउनलोडिंग कर सकते हैं Official Website पर जाकर। गाइस, यह नोटिस जो है आयोग के तरफ से निकल कर आ रहा है और अभी जो है कंफर्म नहीं है कि आपका एग्ज़ाम जो है इसी मंथ में लिया जाएगा या फरवरी में लिया जाएगा। और देख लेते हैं क्या इम्पोर्टेंट है नीचे। क्या होम सेंटर होगा बिहार पुलिस का सेंटर? जो भी कैंडिडेट बिहार पुलिस परीक्षा कांस्टेबल की तैयारी में जुटे हुए हैं, उन सभी बच्चों को यह जानना चाहते हैं कि क्या उनका सेंटर अपने होम सेंटर रहेगा या उन्हें अलग ज़िला में जाकर परीक्षा को देना होगा। तो आप सभी को बता दें कि अभी तक नियंत्रण विभाग की ओर से कोई खबर नहीं आई है, लेकिन यह कहा जा रहा है कि इस बार सेंटर होम सेंटर हो सकता है, लेकिन जल्द एडमिट कार्ड जारी होगा तब पता चलेगा। How to download Bihar police exam date. Sabse pehle CCC के Official Website par jana hoga, उसके बाद बताएंगे विवरण को डालकर लॉगिन कर लेना होगा। लॉगिन करने के बाद आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, उसको प्रिंट कर डाउनलोड कर लेना होगा। यह एडमिट कार्ड परीक्षा के लिए मान्य होगा। गाइस, यहाँ कुछ इम्पोर्टेंट आपको एडमिट कार्ड डाउनलोडिंग करने का सलाह दिया गया है, आप इसको अगर देखना चाहते हैं तो देख लें। गाइस, आपका जो आज का इन्फॉर्मेशन था गाइस यही कि अभी तक जो है आयोग यह डिसाइड नहीं किया है कि एग्ज़ाम कब लिया जाएगा, लेकिन संभावनाएं बनी है कि एग्ज़ाम को जनवरी में लिया जाना चाहिए। अगर जनवरी में नहीं होता है तो आपका एग्ज़ाम जून जुलाई में चले जाएगा, तो बहुत लंबा गैप हो जाएगा, इतना नहीं होना चाहिए बिहार पुलिस कांस्टेबल का एग्ज़ाम। तो आपको हर अपडेट इसी चैनल पर मिलता रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद।